शराब घुटाला, पिछले दो साल से ये शब्द आपने कई बार सुनाओ, दो साल से बीजेपी की सारी एजनसीज गई रेड मार चुकी है, कई लोगों को गिरफ़तार कर चुकी है लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर फेर कहीं ने मिला, कहीं से एक भी पैसा ने मिला, अग ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है। किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है। कुछ साबित नहीं हो रहा। खुले आम गुंडागर्दी चल रही है। किसों को भी पकड़ के जेल में डालो। अब बीजय भी मुझे गिरफ्तार करना चाहते है। मेरी सबसे बड़ी संपत्ती, मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है। छूटे आरोब लगाके फरजी समन भेज के यह मुझे बदनाम करना चाहते हैं। मेरी इमानदारी पे चोट करना चाहते है। इन्होंने मुझे समन भेज़े हैं मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है क्यों गैर कानूनी है ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भीजाया मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानूनी है लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब में लिए इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानूनी है क्या मुझे एक गैर कानूनी समन का पालन करना चाहिए अगर कानूनी रूप से सही समन आएगा तो मैं पूरा सही उप करूँगा BJP का मकसद जाच करना तो है इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है ठीक लोकसभा चुनाव के पहले इनने मुझे समन भी जाए क्यों इस जाँच को चलते दो साल हो गए अभी ठीक लोकसभा चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है पहले क्यों नहीं बुलाया CBI ने मेरे को आठ महीने पहले बुलाया था मैं CBI में गया था उनके सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब ये लोग ठीक लोकसभा चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे है तो बीजेपी का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने के एजरीवाल को बुला लो और उसे गिरिफ्तार कर लो ताकि मैं लोकसभा चुनाव में प्रचार ना करना आज बीजेपी ब्रश्चाचारियों को नहीं पकड़ रही बलकि खुले आम ED और CBI का इस्तिमाल करके दूसरी पार्टियों के नेताओं को तोड़के बीजेपी में शामिल करवाने के काम किया जा रहा है एक नहीं, दो नहीं, कितने उधारन है जहां किसी पार्टि के नेता के खिलाफ ADI, CBI के मामले चल रहे थे या उन पर गंभीर आरोप लगे हुए थे जैसी वोने तब बीजेपी में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामले बंद कर दिये गए या ठंडे बस्ते में डाग दिये गए तो जो इनकी पार्टि जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफ़ा-दफ़ागर दिये जाते है जो इनकी पार्टी में नहीं जाता वो जेन जाता है आज मनीज सिसोधिया, संजय सिंग और विजयन आयर इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने ब्रश्टाचार किया है वो इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजेपी में शामिल होने से इंकार कर दिया है आज हम BJP का मुकाबला क्यों कर पा रहे हैं क्योंकि हमने कोई भ्रष्टाचार नहीं किया अगर हमने जर्णासा भी गलत काम किया होता तो दूसरे भ्रष्टाचारी नेताओं कि तरह आज भी हम BJP में शामिल हो चुकिया है तो होते आज तक इस तरह देश के इमानदार नेता की मेरी एक एक सांस डेश के लिए मेरी ठोन कि एक पूंध देश के मेरे शवीर का एक कतरा देश के लिए से अमत्त है हमें मिलके देश को बचाना इन है पूरी झीजान से इन पैलाफ लड़ रहा हूं Lisa अपका साथ चेना